Hello friends, welcome to Learning Way. So guys, इस वीडियो में बात करने वाले हैं जीव विज्ञान के 30 इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को लेकर के, और जो कि सभी एग्जाम्स में बार-बार पूछे जाते हैं और इनको हम पढ़ लेंगे ट्रिक से। तो चलिए शुरू करते हैं और देखते हैं यहाँ पे सबसे पहला क्वेश्चन क्या दिया हुआ है। क्वेश्चन नंबर वन की बात करें, पूछा किया जा चुका है कि माइकोलॉजी में किसका अध्ययन किया जाता है। तो माइकोलॉजी में अध्ययन करते हैं कवक का। ऑप्शन नंबर ए आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब कैसे ध्यान रखेंगे, एक छोटा बच्चा है वो क्या है, अपनी माँ से, मई से कह रहा है कि मई कौवा, ठीक है, माँ कौवा। तो इस तरीके से ध्यान रखेंगे माइकोलॉजी जो है वो कवक का अध्ययन है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, पूछा यह आ चुका है कि एपीकल्चर का संबंध किससे है। तो आपको ध्यान रखना है एपीकल्चर का संबंध मधुमक्खी पालन से है। ऑप्शन नंबर सी आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब इसको आप कैसे ट्रिक से रिलेट करेंगे, देखिए क्या लिखा हुआ है, एपीकल्चर यानी कि ए पी कल चलकर, यानी कि ए पी लेना कल चलकर क्या, मधुशाला, ठीक है। तो इस तरीके से ध्यान रखेंगे कि एपीकल्चर का संबंध मधुमक्खी से है। नेक्स्ट क्वेश्चन को लेकर के बात करें, पूछा यह जा चुका है कि मानव रक्त का पीएच मान कितना होता है। तो मानव रक्त का पीएच मान होता है सात दशमलव चार, यानी कि ऑप्शन नंबर बी आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब इसको आप कैसे रिलेट करेंगे, तो बिल्कुल सिंपल सी बात है, यानी कि देखिए क्या होता है, मानव के शरीर में क्या होता है, रक्त का संचार होता है। तो संचार से याद रखेंगे सात और चार, यानी कि सात दशमलव चार क्या होता है, पीएच मान होता है किसका, मानव के रक्त का। नेक्स्ट क्वेश्चन को लेकर के बात कर लेते हैं, पूछा यह गया है कि टमाटर का रंग किसके कारण लाल होता है। तो टमाटर का जो रंग होता है वो लाइकोपीन के कारण लाल होता है। ऑप्शन नंबर बी आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। अब इसको आप कैसे रिलेट करेंगे, जरा सा ट्रिक पे फोकस करेंगे और यहीं से इसका हम आंसर निकालेंगे। टमाटर का रंग लाल, अब देखिए जो लाल टमाटर होते हैं उसको इंसान क्या करता है, बहुत ही लाइक करता है। तो लाइक से ध्यान रखेंगे लाइकोपीन की बात हो रही है, जिसकी वजह से टमाटर का रंग लाल होता है। आगे बात समझ में, आगे बढ़ लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, पूछा यह गया है कि मानव में कितने दांत अस्थायी होते हैं, ठीक है। तो मानव में जो अस्थायी दांत होते हैं, टेम्परेरी टीथ जिनकी बात करें तो वो होते हैं बीस, यानी कि ऑप्शन नंबर ए आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन को लेकर के बात कर लेते हैं, पूछा यह जा चुका है कि शरीर में कुल कितनी मांसपेशियां पाई जाती हैं। तो ये बहुत ही बेसिक सा क्वेश्चन है, सभी को पता होना चाहिए, छह सौ उनतीस यानी कि उनतालीस, ठीक है। यहाँ पे आपका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, ठीक है। सिक्स थ्री नाइन जो है वो मांसपेशियां मसल्स होती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन को लेकर के बात कर लेते हैं, पूछा यह गया है कि आरबीसी का निर्माण कहाँ होता है। तो आरबीसी के निर्माण की बात करें, ये भी क्वेश्चन बहुत बेसिक सा है और कई बार पूछा जा चुका है। तो आपको ध्यान रखना है अस्थि मज्जा, जिसको बोलते हैं इंग्लिश में bone marrow, option number C आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन को लेकर के बात कर लेते हैं। पूछा यह गया है कि आरबीसी का कब्रिस्तान किसे कहते हैं? तो आरबीसी का कब्रिस्तान ये भी आप सभी को पता होना चाहिए किसको कहते हैं, तिल्ली को कहते हैं। ऑप्शन नंबर बी आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, ठीक है ना। आगे बढ़ लेते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, पूछा यह गया है कि कौन सा विटामिन जल में घुलनशील है? तो कौन सा विटामिन है भाई? ऑप्शन नंबर बी यानी कि डी वाला जो है वो आंसर आपका सही उत्तर हो जाएगा, ठीक है। ऑप्शन नंबर डी सही उत्तर होगा, यानी कि विटामिन बी जो है वो जल में घुलनशील है। अब इसको आप कैसे ध्यान रखेंगे कि कौन सा विटामिन जल में घुलनशील है और कौन सा नहीं है? तो उसके लिए बिल्कुल सिंपल सी ट्रिक है, कीड़ा, के ई डी ए है ना, vitamin K, vitamin E, vitamin D, vitamin A, ये क्या है? ये जल में घुलनशील विटामिन नहीं है। कैसे ध्यान रखेंगे? क्या लिखा मैंने? कीड़ा। और क्या कीड़ा पानी में घुलता है? नहीं घुलता है। तो इस तरीके से ध्यान रखेंगे कि के ई डी ए ये क्या है? जल में घुलनशील नहीं है। नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं, पूछा यह गया है कि सर्वदाता रक्त समूह कौन सा है? इसमें बड़ी कंफ्यूजन होती है, लेकिन आज मैं आपको ऐसी ट्रिक बता दूंगा कि इसके बाद आप नहीं भूलेंगे। तो इसका सही क्या उत्तर हो जाएगा? सर्वदाता है कौन सा? ओ, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। अब इसको आप कैसे ध्यान रखेंगे? देखिए क्या लिखा हुआ है, सर्वदाता। सर्वदाता मतलब जो क्या है, सब कुछ दान दे दे, सबको दान दे दे। जब वो सब कुछ अपना दान दे देगा तो उसके पास क्या बचेगा? जीरो बचेगा, सन्नाटा बचेगा, कुछ नहीं बचेगा। तो जीरो किसकी तरह होता है? ओ की तरीके से होता है। तो इस तरीके से ध्यान रखेंगे कि ओ जो ग्रुप है, रक्त समूह है, वो क्या है? सर्वदाता है, ठीक है। और ए बी क्या है? सर्वग्राही है। आगे बात कर लेते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा यह गया है कि कौन से विटामिन में कोबाल्ट धातु पाई जाती है? तो आपको ध्यान रखना है बी ट्वेल्व में क्या होता है, कोबाल्ट धातु पाई जाती है। ऑप्शन नंबर ए आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ लेते हैं और पूछा यह गया है कि कोशिका की ऊर्जा मुद्रा किसे कहते हैं? तो कोशिका की ऊर्जा मुद्रा कहलाती है एटीपी, एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट इसका फुल फॉर्म होता है, ठीक है। अब क्या होता है, जरा सा मसला समझ लेते हैं। देखिए क्या होता है, जब हमने खाना पीना खा लिया, एनर्जी हमारे पास बन गई, तो वो एनर्जी जो स्टोर होती है कोशिका के माइटोकॉन्ड्रिया में, वो एटीपी के फॉर्म में होती है। हमने क्या करा, खेला कूदा, जिम विम करी, तो वो एनर्जी क्या हो गई, खर्च हो गई, और खर्च होकर के क्या बन गई, एडीपी बन गई, जिसको बोलते हैं एडिनो डाइफॉस्फेट। फिर हमने खाना खाया, फिर खाना खाया, फिर एनर्जी बनी, तो फिर क्या हो जाती है वो एटीपी। तो इस तरीके से होता रहता है, एटीपी से एडीपी, एडीपी से एटीपी, इस तरीके से बदलाव होते रहते हैं। आगे बढ़ लेते हैं और नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं कि कोशिका का बिजली का घर किसे कहा जाता है। तो ये बोलते हैं माइटोकॉन्ड्रिया को, ठीक है। इसी के अंदर क्या होती है, हमारी एनर्जी स्टोर होती है। अब देखिए इसको आप कैसे याद रखेंगे, बहुत ही बढ़िया तरीके से। जब बिजली जाती है ना, तो क्या हम बोलते हैं कि बिजली वालों ने बिजली काट दी है, तो काट से काट दिया, काट दिया, काट दिया मतलब माइटोकॉन्ड्रिया। तो इस तरीके से ध्यान रखेंगे, कोशिका का बिजली का घर क्या कहलाता है, माइटोकॉन्ड्रिया कहलाता है गाइस।
आगे बढ़ लेते हैं और यहाँ पे पूछा यह गया है कि रक्तदाब प्रेशर यानी कि ब्लड प्रेशर का नियंत्रण कौन करता है? तो ब्लड प्रेशर का जो नियंत्रण करता है वो करता है अधिवृक्क ग्रंथि। ऑप्शन नंबर ए आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पे क्या हो रहा है, ब्लड प्रेशर को कंट्रोल करने की बात हो रही है। तो जब हम क्या करते हैं, जब किसी को हम कंट्रोल करते हैं तो हम क्या कहते हैं, अभी रुको अभी रुको, तो अभी रुक से अधिवृक्क, ठीक है, अभी रुक, तो अभी रुक से अधिवृक्क। तो इस तरीके से हम ध्यान रखेंगे कि अधिवृक्क जो ग्रंथि है वो ब्लड प्रेशर को कंट्रोल करती है गाइस। आगे बात कर लेते हैं और पूछा यह गया है कि पित्त रस कहां से स्रावित होता है, ठीक है। तो पित्त रस, बहुत से लोग कंफ्यूज होते हैं कि इसका आंसर पित्ताशय होगा, लेकिन ऐसा नहीं है। इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी लीवर से, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब इसको आप देखिए कैसे ध्यान रखेंगे। पित्त आ रहा है ना, पित्त मतलब मैं बोल सकता हूं इसको थोड़ा सा रिलेट कर सकता हूं किससे, पत्ते से। अब पत्ते को क्या बोलते हैं इंग्लिश में, पत्ते या पत्ती को बोलते हैं इंग्लिश में लीव। तो लीव से ध्यान रखेंगे, लीवर की बात हो रही, यानी कि पित्ताशय रस, पित्त रस कहां से स्रावित होता है, लीवर से होता है। आज के बाद कभी मत भूलिएगा। चलिए आगे बात कर लेते हैं और पूछा यह गया कि ऑन्कोलॉजी किसका अध्ययन करता है, तो ऑन्कोलॉजी में अगर हम बात करें तो कैंसर का अध्ययन करते हैं। ऑप्शन नंबर डी आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा गाइस। आगे बढ़ लेते हैं और पूछा यह गया है कि विश्व का सबसे बड़ा पुष्प कौन सा है। सबसे बड़े पुष्प की बात करी है तो सबसे बड़े पुष्प की बात करें तो ये हो जाएगा रेफलेशिया, यानी कि ऑप्शन नंबर सी आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। अब इसको आप कैसे ध्यान रखेंगे, जब अपने पिया को इंप्रेस करना हो तो उसके लिए क्या करते हैं, सबसे बड़े से बड़ा फूल लेकर के जाते हैं। तो यहाँ पे कहानी कुछ इस तरीके से बन गई है कि मैं बड़ा सा फूल लेकर के आया हूं और कह रहा हूं कि बड़ा सा फूल रख ले पिया। तो रख ले से पिया से क्या रिलेट करेंगे, रफलेशिया, ठीक है, रख ले पिया रफलेशिया। तो ध्यान रखेंगे रफलेशिया जो है वो सबसे बड़ा पुष्प है और वोल्फिया जो है वो आपका क्या है, सबसे छोटा पुष्प है। आगे बात कर लेते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है कि इंसुलिन कहां से स्रावित होता है। तो इंसुलिन की अगर हम बात कर लेते हैं तो ये आपका अग्न्याशय से स्रावित होता है। ऑप्शन नंबर डी आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा गाइस। आगे बढ़ लेते हैं और पूछा यह गया है कि मनुष्य का सामान्य रक्तचाप कितना होता है, ठीक है, नॉर्मल ब्लड प्रेशर की बात करें तो ये होता है 120 प्रति 80 एम एम एच जी, ठीक है, यानी कि ऑप्शन नंबर बी आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे बात कर लेते हैं और यहाँ पे पूछा यह गया है कि मानव में कुल कितनी हड्डियां होती हैं, तो इसको तो बताने की जरूरत ही नहीं, बच्चे बच्चे को पता होगा कि इसका आंसर क्या हो जाएगा, 206, यानी कि ऑप्शन नंबर बी आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ लेते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, पूछा क्या गया है कि मनुष्य के शरीर में पसलियों के जोड़े होते हैं, तो ये आपको ध्यान रखना है कितने जोड़े होते हैं, बारह जोड़े होते हैं। ऑप्शन नंबर ए आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब देखिए, अगर आपको ये क्वेश्चन नहीं याद होता है या आपको ये चीज नहीं पता है कितनी पसलियां होती हैं, कितने जोड़े होते हैं पसलियों के, तो ये मैं आज आपको याद करा दूंगा बहुत ही आसान तरीके से। देखिए, जो पसलियां होती हैं उनको इंग्लिश में बोलते हैं रिब, और रिब का कुछ नहीं करना है, रिब का आर उठा लेना है। कैसे बनता है, बारह के तरीके से। पहले आप एक लाइन खींचोगे, फिर ऐसे करके ऐसे बना दोगे, ठीक है, क्या बन जाएगा, बारह। तो इसलिए समझ में आ जाएगा कि रिब के कितने जोड़े होते हैं, बारह जोड़े होते हैं। टोटल मिलाकर के कितनी हो गई, चौबीस हो गई, ठीक है ना। आगे बढ़ लेते हैं गाइस, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, पूछा यह गया है कि रक्त जमने में किसकी मुख्य भूमिका होती है। तो रक्त जमने में मुख्य भूमिका रहती है कैल्शियम की। ऑप्शन नंबर ए आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन को लेकर के बात कर ले, पूछा यह गया है कि मानव में कितने प्रकार के दांत होते हैं। तो मानव में आपको ध्यान रखना है चार प्रकार के दांत होते हैं। ऑप्शन नंबर सी आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। अब ये चार प्रकार के दांत कौन-कौन से होते हैं उस पर जरा सा नजर डाल लेते हैं। एक होता है इंसाइजर, एक होता है कनायन, एक होता है प्रीमोलर, एक होता है मोलर। तो इन चार प्रकार के दांत जो है वो हमें देखने को मिलते हैं। आगे बात कर लेते हैं और पूछा यह गया है कि कौन सा हार्मोन लड़ो उड़ो हार्मोन कहलाता है। तो लड़ो उड़ो हार्मोन की बात करें तो ये कहलाता है एड्रीनेलिन, यानी कि ऑप्शन नंबर बी आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा गाइस। आगे बात कर लेते हैं, पूछा यह गया है कि मानव हृदय में कक्षों की संख्या यानी चैम्बर की बात, यानी कि कोष्टक की बात, कितने होते हैं भाई, चार होते हैं। ऑप्शन नंबर ए आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है ना। आगे बढ़ लेते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, पूछा यह गया है कि विटामिन सी का रासायनिक नाम क्या है। तो विटामिन सी का रासायनिक नाम है एस्कॉर्बिक एसिड, यानी कि ऑप्शन नंबर बी आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, ठीक है। चलिए आगे बात कर लेते हैं और पूछा यह गया है कि गुर्दों का कार्यात्मक इकाई है। कार्यात्मक इकाई की बात करें गुर्दों की तो ये क्या है, नेफ्रॉन, ठीक है। ऑप्शन नंबर बी आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे बात कर लेते हैं, यहाँ पे पूछा यह गया है कि क्लोरोफिल में क्या पाया जाता है। तो क्लोरोफिल में क्या पाया जाता है, मैग्नीशियम पाया जाता है। ऑप्शन नंबर सी आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। अब इसको आप कैसे ध्यान रखेंगे, देखिए क्लोरोफिल, करो फिल, क्या करो फिल भाई, पेट को फिल करने की बात हो रही है, कैसे, मैगी से, ठीक है, मैगी बना करके खा लेते हैं, तो इस तरीके से ध्यान रखेंगे क्लोरोफिल में मैग्नीशियम पाया जाता है।
आगे बात कर लेते हैं, पूछा यह गया है कि शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि कौन सी है, तो ये बच्चे बच्चों को पता है, यकृत यानी कि लीवर, ऑप्शन नंबर डी आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। लास्ट क्वेश्चन की बात कर लेते हैं और पूछा यह गया है कि मनुष्य में बुद्धि एवं चतुराई का केंद्र है, ठीक है, तो ये कौन है, ये है आपका सेरिब्रम, यानी कि ऑप्शन नंबर सी आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। अब ये देखिए कैसे इसको थोड़ा सा रिलेट कर लेते हैं हम। बुद्धि और चतुराई की बात हो रही है, तो बुद्धि और चतुराई का केंद्र क्या कहलाता है, सेरिब्रम कहलाता है। सेरिब्रम में एक टर्म आ रहा है बम, ठीक है, बम कौन बनाएगा, बम वही बनाएगा जो बुद्धि, जिसके पास बुद्धि होगी और जो चतुर होगा, वही बम बना पाएगा, उसी को इसकी टेक्निक पता होगी। तो इस तरीके से ध्यान रखेंगे, जहां पे बुद्धि और चतुराई की बात आएगी मनुष्य में तो ध्यान रखेंगे सेरिब्रम के बारे में। सो गाइज ये थे महत्वपूर्ण क्वेश्चंस जिनको हम लोगों ने थोड़ा बहुत ट्रिक से रिलेट करके और बेहतर तरीके से पढ़ने की कोशिश की है। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज वीडियो को लाइक जरूर करें गाइज, और लोगों को शेयर करिए जिससे और लोगों को इसका बेनिफिट मिल सके। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लें। So friends, thank you and all the very best for your examination.